दोस्तों, जब भी मुख्य द्वार किसी भी घर में बनाया जाता है तो हम कुछ बातों का vastu में ध्यान करते हैं। जैसे सबसे पहला पॉइंट आता है कि घर का मुख्य द्वार सबसे ऊंचा होना चाहिए, सबसे बड़ा होना चाहिए। अगर अंदर के आपने जो डोर्स लिए हैं वो सिक्स फीट हाइट के लिए है तो बाहर जो मेन डोर आप लगाएंगे वो एटलीस्ट सिक्स टू का होना चाहिए, छह फुट दो इंच उसकी हाइट होनी ही चाहिए। और वो मुख्य द्वार जो होगा आपका वो बाकी सारे दरवाजों से विड्थ में भी थोड़ा सा ज्यादा होना चाहिए, उसकी चौड़ाई भी थोड़ी सी ज्यादा होनी चाहिए घर के अंदर लगे हुए बाकी सारे दरवाजों से। दोस्तों, साथ ही साथ आपको एक बात का और ख्याल करना चाहिए कि आप जब भी डोर क्लोजर लगाएं, पहले तो लगाना बहुत जरूरी है और डोर क्लोजर हमेशा सॉफ्ट वाला होना चाहिए। सॉफ्ट डोर क्लोजर जो आते हैं वो आपको लगाना है। दोस्तों, डोर में कभी भी जैसे एकदम से बहुत जल्दी से।